हेलो फ्रेंड्स आज हम बहुत ही इजी तरीके से ब्रेट पोड़ा बनाएंगे और जो की खाने में बहुत ही टेस्ट लगता है और जैटपट बनके रेडी भी हो जाता है बच्चों को बहुत ही पसंद आता है तो चले अब हम शुरुआत करते हैं तो मैंने ब्रेट पोड़ के ले लिया है गुष तो थिन लैसम को क्रॉश कर दे लिया है एप अधा हम अलुका मसाला बना लेंगे उसके लिए मैंने एक पैन में दो चम्मच ऑईल लिया है दो चूटे चमच आप है और चयराएं है जैसे हमारे ब्लाइब दालेंगे आधा चूटा चमच राईं और पका लेंगे इसकी बाद इसमें हम डालेंगे अपने लैसुन जो हमने केस के ले लिया था और बारी केटी हरी मिर्च लैसुन और हरी मिर्च को भी हम अच्छे से पका लेंगे यह सारी चीजां में में करना है ताकि कुछ जलेना सारी चीज नहारी अच्छी से पंक चुकी है अब हम यहां डालेंगे आज़ा चोटा चममच लाइल मर्श वाडर अज़ा च्ममच हँदी पाउडर और आपने आलू डाल लेंगे वहांने जो हमने बॉइल करके रखा था सबको अच्छी से मिक्स कर लेंगे अब हम डालेंगे तेज के अपोडिंग नमक और यहां पर हम थोड़ा चार्ट में सरा डालेंगे जिससे आलू का बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा अफिर अब बारी कटी धिनिया डालके सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अब इसे आम एक बावल में निकाल लेंगे और अपनी बेसन का घोल डेकर लेंगे ब्रेट लेटपोड़ा के लिए तो बेसन का घोल बनाने के लिए मैंने एक कटोरी बेशन ले लिया है उसको मैंने अच्छी से छान लिया है अब उसमें हम डाल देंगे बारी कट्यों धनिया कि आधा चमश लाल मेज पाउडर आधा चमश धनिया पाउडर और आधा चित्टा चमश जीरा को मैंने इस तरह इख से क्रश करके डाला है सारे चीज़े डाल देने के अधा हमें हाट पाल दाल देंगे टेस्क के अकॉर्डिंग नमक सारी चीज़े हमने डाल दिया है अब यहां पे हम थोरा थोरा पाने डाल के एक गोल बना लेंगे पानी हमें तोड़ा-थोड़ा एड़ करना है ताकि हमारे जो बैटर में है बिलकुल लंप्स ना रहे और गिला भी ना हो किसी तरीके से तोड़ा-थोड़ा पानी डालके हमने देखे इस तरीके का गोल बना रहे ना है इसके कंसेस्ट्रेंसी देख सकते आप अब हम ब्रेट पोड़ा की तैयरी करेंगे तो यहां पर मैंने ब्रेड ले लिए हैं एक ब्रेड को हमें उठाना है और इसमें हम इस तरीके से ग्रीन चटनी डालेंगे इससे ब्रेड पोड़ा में बहुत दीचा टेस्ट आता है आप कोई भी चटनी डाल सकते है टेमेटे साज भी डाल सकते है और यहां पर हम आपने आलू का मसारा लगा देंगे अभी सारी जग अच्छे तरीके से मैंने ब्रेड के जो साइट के कौनर से उसको निकाला नहीं है आप चाये तो निकाल भी सकते हैं यह देखे सारी ब्रेड में हमने अच्छे से आलू लगा दिया उपर से एक ब्रेड और लगा देंगे हम और इसे साइड में रख देंगे इसी तरीके से हम दुसरा भी लगा लेंगे चटनी लगाएंगे उपर से आलू का मैसाला लगा द हम अपने ब्रेट पकोड़ों डाल देंगे तो हमने जो बेशन का बैटर बना के रेडी किया था उसमें हम अपने ब्रेट पकोड़ों को डीप करके इस तरीके से पहले सारा बेशन निकलने देंगे उसके बाद कड़ाई में डाल देंगे उसी तरीके से हमें दूसरा भी डाल देना है और डालते समय हमें थोड़ा साथ दानी रखने हैं कि तेल की छेटे हमारे पर ना आए दिखिए दोनों हमें डाल दिये अपने अब कुछ सेकिन के लिएसे ही पका लेना है कुछ सेकिन हो चुके है अब इसे हम पलट देंगे यह दिखिए एक तरफ से हमारा अच्छे से पक चुका है और इसे हम पलटा के दुसरे तरफ भी अच्छे से पका लेंगे तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर कर दीजेगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी जरूर करेगा यह दिखिये हमारे बेट पुकोड़े में अच्छे सा खलार आ चुका है और यह अलमूस्ट पक चुके है अब हम दोरो तरफ से इने उल्टा उल्टा के एक बार चेक कर लेंगे हमारे बेट पुकोड़ अच्छे से पक चुके है और इसे हम निकाल लेंगे ब्रेट पॉक्र हमने निकाल लिया आप हम इससे सर्फ करेंगे तो मैंने इसे green चटने के साथ सर्फ किया आप चेमाईटो स्वास या किसी और चटनी से भी सर्फ कर सकते हैं और मैंने इसे triangle shape में कट कर लिया था पूरा वीडियो देखने के लिए था